तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे MSc Geology Course के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि MSc Geology का कोर्स आखिर क्या होता है, इसमें किस प्रकार के सब्जेक्ट्स होते हैं, आखिर यह कोर्स कितने वर्ष का कोर्स होता है, इस कोर्स का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, और अंत में दोस्तों मैं आपसे जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि अगर आप इस कोर्स को आप पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो जैसे सारी बातों को मैं आपसे इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch चैनल। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं MSc Geology Course के बारे में। और दोस्तों अगर आपने ट्वेल्थ या Graduation की क्लास को पास कर लिया है और अगर आपको ये जानना है कि ट्वेल्थ या Graduation की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप उन्हें भी एक बार जाकर जरूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि MSc Geology का कोर्स आखिर होता क्या है। तो एमएससी का मतलब होता है मास्टर ऑफ साइंस, और MSc Geology का जो कोर्स है वो एक पोस्ट ग्रेजुएट लेवल की डिग्री का कोर्स होता है। इस कोर्स के माध्यम से स्टूडेंट्स को डीप रिसर्च करनी सिखाई जाती है, जिसमें आप एनवायरनमेंट के कुछ पहलुओं के बारे में और सराउंडिंग्स के बारे में आप स्टडी करते हो। इसके अलावा जो अर्थ का जो डिज़ाइन है और उसकी जो लेयर्स होती हैं और भी कई सारे इसके अलावा जो चीज़ें होती हैं जो कि आप इस कोर्स के दौरान आपको स्टडी करवाई जाती हैं। अभी आपसे मैं कोर्स ड्यूरेशन के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि यानी यह कोर्स आखिर कितने वर्ष का कोर्स होता है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि यह कोर्स दो वर्ष का कोर्स होता है, जिसमें कुल चार सेमेस्टर होते हैं और एक सेमेस्टर की जो लेंथ होती है वो दोस्तों छः महीने तक की होती है। अभी आपसे मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूँ कि जिन्हें आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार से एडमिशन ले सकते हो। तो इस कोर्स को करने के लिए दोस्तों आपको जो बैचलर की जो डिग्री है उसे आपको पास करनी पड़ेगी, पर ज़्यादातर जो स्टूडेंट्स होते हैं वो BSc Geology का कोर्स पूरा करने के बाद ही इस कोर्स को करते हैं। अभी आपसे मैं जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें अगर आप इस कोर्स को पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो दोस्तों आप जियोलॉजिस्ट बन सकते हो, आप जियो फिजिसिस्ट की जो जॉब है उसे भी आप कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों आप जो टीचर की जो जॉब है उससे भी आप हासिल कर सकते हो। तो जैसा अब आपकी पर्सनल स्किल और नॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन से सेक्टर में आपको जॉब मिल सकती है। अभी आपसे मैं सब्जेक्ट्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार के जो सब्जेक्ट्स होते हैं वो आप स्टडी करते हो। तो इस कोर्स में आप geo chemistry, mining geology, mineralogy, crystal optics and x-ray, geochemical, thermodynamics etcetera topics और सब्जेक्ट्स आप इस कोर्स के दौरान आप स्टडी करते हो। और भी इस कोर्स में कई सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपको इस कोर्स के दौरान आपको करवाए जाते हैं। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि कई यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेज के सिलेबस के हिसाब से यह जो Subject हैं वो डिफरेंट भी हो सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे MSc Geology Course के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है।
मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी कई सारे कोर्सेज के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें वहां जाकर भी देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।